लॉक्डाउन के बाद वही सफल हो पाएगा जो लोगों को अपने कंट्रोल कर में कर पाएगा क्योंकि अब इस्थिती और परिस्थिती बिल्कुल बदल जाएगी जो कुछ पेले था अब बिल्कुल वेशा नहीं रहेगा क्योंकि आने वाला समय कॉंपडिशन दस गुना ज़्यादा बढ़ा के आएगा क्योंकि वेवसाए कम होते जाएगे रोजगार कम होते जाएगे पर व्यक्ति कम नहीं होंगे तो जो व्यक्ति अपने बल से अपने सामर्थ से और अपनी समोन शक्ति से ग्राकों को अपने पास ला पाएगा वही सफल हो पाएगा इसका कारण क्या होगा कि वेवसाए में कॉंपडिशन की स्थिति इतनी भिगड़ जाएगी क्योंकि कम से कम पास से छे मेने तक तो हर वेवसाए को वापिस सही अवस्था में आते आते ही लग जाएगा जिस तरह से अभी परिस्थिति चल रही है उसी परिस्थिति के नुरूप अभी जो समय है ये साधना का समय है अपने आपको तयार करने का समय है अपनी शम्ताव को विक्सित करने का समय है जो इस समय अपने आपको तयार कर लेगा वही आगे चलके कुछ कर पाएगा तो जो इस लड़ाई में जीतना चाते हैं या सफन होना चाते तो अपनी साधना सम्मोहन साधना त्राटक साधना पर ज़्यादा जो होते हैं अभ्यास करें मन में चिंता तनाव की जगा जीवन से लड़ने की शमता विक्सत करें तभी तुम इस महामारी के बाद के जीवन को सही तरीके से जी पाओगे और सफल जीवन की सुरुआत कर पाओगे शिवम